तो क्वेश्चन में क्या गिवन था दोबारा एक बार रीड कर देते हैं। कहता है बिहारी लिमिटेड एक कंपनी है, पचास हजार एट परसेंट रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर है, और हर कोई आजकल रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर ही होता है। दस रुपए का एक है, तो इसका मतलब सर देखा जाए ना तो टोटल प्रेफरेंस शेयर होल्डर को जो पेमेंट करना है ना वो करना है हमें पाँच लाख रुपए, है ना। वो कितना करना है हमें, पाँच लाख रुपए करना है। और बोला उसके ऊपर हम प्रीमियम भी देंगे दस परसेंट, तो प्लस अगर मैं सिक्योरिटी प्रीमियम करके चलूँ तो सिक्योरिटी प्रीमियम अगर करता हूँ तो कितना आएगा सर सिक्योरिटी प्रीमियम, और टोटल हमें पाँच लाख पचास हजार रुपए की पेमेंट करनी है। टोटल हमें पाँच लाख पचास हजार रुपए की पेमेंट करनी है। इसके बाद आगे कहता है make the following issue for the purpose of redemption. इस रिडम्पशन को प्रक्रिया को करने के लिए हमने कुछ सोचा है, सोचना तो पड़ेगा भाई। क्या क्या सोचा है? पहली बात मैंने यहाँ पे सोची है कि हम एक काम करते हैं सर, तीस हजार इक्विटी इशू कर देते हैं दस वाला, यानी सर तीन लाख का इंतजाम हो गया इक्विटी का। और साधारण इक्विटी नहीं, इसके ऊपर भी सिक्योरिटी प्रीमियम लगाएंगे, जो कि कितना सिक्योरिटी प्रीमियम होगा, तीस हजार रुपए। आगे कहता है चार हजार डिबेंचर भी इशू किया है, ओके, इसने चार हजार डिबेंचर भी इशू कर दिया सौ रुपए का, चार लाख का यहां से इसने पैसा इकट्ठा किया। और इसके बाद सिक्योरिटी प्रीमियम इसके भी, भी पांच परसेंट है, तो इसका मतलब सर बीस हजार सिक्योरिटी प्रीमियम है, इसके ऊपर बीस हजार सिक्योरिटी प्रीमियम है। आ, अभी मैं डाउट देख रहा हूं बच्चों का, बस मैं सभी का रिप्लाई कर दूंगा। सर कैश फ्लो में होल्डिंग कैश फ्लो और अमेलगमेशन करवाया है मैंने, अभी क्या करवाया है स्नेहा, मैं उस चैप्टर का नाम बता देता हूं। मैंने सिर्फ और सिर्फ शेयर कैपिटल करवाया है और शेयर कैपिटल के बाद दूसरा चैप्टर स्टार्ट किया है। इसके अलावा जो आपके कॉलेज में इंटरनल होने वाले हैं जिनके, वो पुरानी वीडियो में से देख के कर सकते हैं, और सारी वीडियो देखने की जरूरत नहीं है, जो चैप्टर है वो टेंटेटिव आइडिया ले लीजिए। तो जब मैं कैश फ्लो करवाऊंगा तब आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि इस बार कैश फ्लो थोड़ा अलग तरीके से भी करवाऊंगा मैं, क्योंकि पहले सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते थे, अब क्वेश्चन पूछने का क्या हो गया है, ट्रेंड चेंज हो गया, तो हम सब चीजों को ध्यान में रखेंगे। चलिए आगे चलते हैं। सर इसके बाद क्या हुआ, <coughs> Debenture, the issue was fully subscribe and allotted receive, the redemption was duly carried out, कर लिया गया। The company has general reserve, company के पास पहले से जनरल रिजर्व चार लाख का है, पास नेसेसरी जनरल एंट्री। सबसे पहले बता दीजिए मुझे, कौन बताएगा मुझे कि मैंने कितना सीआरआर क्रिएट करना है, कितना सीआरआर क्रिएट करना है। सवाल में होता क्या है जनरली कि सर आपको जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पैसा कितना देना है उसका फेस वैल्यू पता करिए। तो सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पैसा देना है पांच लाख रुपए, तो कायदे से देखा जाए तो इस पांच लाख रुपए का पेमेंट करने के दो वे हैं, या तो मैं फ्रेश इक्विटी शेयर इशू कर दूं, और सर यहां पे ध्यान देना सिर्फ फ्रेश इक्विटी शेयर है, इसमें डिबेंचर काउंट नहीं होगा। कुछ बच्चे अगर डिबेंचर काउंट कर लेंगे एग्जामिनर कंफ्यूज करने के लिए देगा, क्योंकि डिबेंचर से हमारा शेयर कैपिटल पे इंपैक्ट थोड़ी ना आता है, वो तो हमारा अदर लाइबिलिटी का पार्ट होता है। तो सर यहाँ पे इक्विटी शेयर अगर देखा जाए तो मैंने तीन लाख का कर लिया है, तो बाकी का हमें कहाँ से इंतजाम करना होगा, सीआरआर, यानी सीआरआर कितने का बनाना होगा, दो लाख का। बड़ी सीधी सी बात है, सीआरआर बनाना पड़ेगा हमें दो लाख रुपए का। अभिषेक का नो वॉइस, नहीं वॉइस तो आ रही है। एमडी सर कल की क्लास, सर कल की क्लास समझ नहीं। सीआरआर है हमारा कैपिटल रिडम्पशन। देखिए जो बच्चे नए हैं मैं थोड़े वर्ड को एक्सप्लेन करूंगा, और जो बच्चे लास्ट क्लास को मिस करके आए हैं वो पिछले क्लास को देखना जरूरी है, क्योंकि एक घंटे की क्लास में पांच मिनट में चलो मैं समझा भी देता हूं आपको कि सीआरआर ये होता है, ये होता है, ये होता है, तो आपका बेस खराब हो जाएगा उसमें, क्योंकि आप पांच मिनट में समझोगे, आपको लगेगा सर ने समझाया सब कुछ ठीक समझाया, प्रॉपर समझाया, और आप पिछली क्लास को एक घंटे कौन इन्वेस्ट करे, आप बढ़ जाओगे आगे, जिससे आपका क्या होगा, दिक्कत हो जाएगी उसमें। पिछली क्लास में हमने थ्योरी भी किया था। सीआरआर होता है कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व। चलिए सर, <laughs> यानी मैं मोटी मोटी बात करूं तो हमारे पास पांच लाख रुपए का इंतजाम करना था, जिसमें से तीन लाख इक्विटी शेयर से इंतजाम हो गया और दो लाख रुपए सीआरआर से हो गया। ठीक है, अब सिंपल सिंपल हम एंट्री करते जाएंगे और उसी के साथ साथ सब कुछ होता जाएगा और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सिंपल सिंपल एंट्री करके साथ के साथ होता जाएगा। चलिए सर, इसको इधर कर देते हैं, इसको भी थोड़ा छोटा कर देते हैं। हालांकि बैलेंस शीट बनाना नहीं है क्योंकि कुछ जानकारी है नहीं भाई। अभी हैंड रेज का किसी का डाउट नहीं लेंगे। रिपीट कहां से करें, अभी रुक जाइए। एमडी सनोवर, भाई पुरानी क्लास देखिए जिनको दिक्कत है अभी। अभी इस क्लास में मैं पूरे क्लास में ये वाली चीजें टॉपिक, बिल्कुल आकाश जनरल रिजर्व से ले सकते हैं। चलिए इसको यहाँ सेट करते हैं, ठीक है। अब जनरल एंट्री में तैयारी, मैंने क्या कहा था, सबसे पहले आपने बनाना है जो जो काम हुआ है, फ्रेश इशू किया है तो पहली एंट्री, फर्स्ट एंट्री क्या करेंगे बताओ फ्रेश इशू में, share application, sorry bank account, bank में पैसा आएगा ना, पहली एंट्री करेंगे हम bank account debit to share application. अब बताइए कितना आएगा सर, कितना आएगा आपका, तीन लाख और दस, यानी सॉरी तीन लाख था और तीस हजार रुपए का प्रीमियम भी होगा, तो टोटल तीन तीस। जिसको समझ में नहीं आए पूछ लीजिएगा। इसके बाद आएगा हमारा share application to equity share capital और टू सिक्योरिटी प्रीमियम। ये आ गया तीन लाख और यहाँ तीन लाख और यहाँ तीस हजार, यहाँ तीन तीस आएगा, यहाँ पे आएगा तीन तीस, है ना, तीन लाख तैंतीस हो गया तो तीस हजार। अब आगे बोलता है सर डिबेंचर भी इशू करा, कोई बात नहीं, कर दो डिबेंचर इशू। तो bank account debit, bank account debit to debenture application. Sir कितने डिबेंचर हैं सर, सौ रुपए का एक डिबेंचर इंटू में चार हजार और प्लस सिक्योरिटी प्रीमियम। तो सिक्योरिटी प्रीमियम पाँच रुपए का है, तो मैं सौ की जगह इसको लिख देता हूँ एक सौ पाँच, सौ की जगह लिख देता हूँ एक सौ पाँच, तो कितने हो जाएंगे, चार लाख बीस होगा, हाँ चार लाख बीस हजार, और ये भी होगा चार लाख। अगली entry debenture application टू कितने परसेंट डिबेंचर? टेन परसेंट डिबेंचर। अब ध्यान रखिएगा, जब हम पहले यहाँ भी टेन परसेंट लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ यहाँ पे लगाना है या ना लगाना आपकी इच्छा, लेकिन जैसे शेयर कैपिटल लिखते हैं ना तो डिबेंचर क्रेडिट करना होता है तो हंड्रेड परसेंट परसेंटेज लगाना ही लगाना होगा। टू डिबेंचर एप्लीकेशन। बाकी डिबेंचर वाला चैप्टर हमारा आगे है, यहां आएगा चार लाख और टू आ जाएगा हमारा क्या, सिक्योरिटी प्रीमियम। कितने आ गए सर, बीस हजार। अब हम क्या करेंगे सर, सीआरआर क्रिएट कर लेंगे। हमारे पास जीआर में पहले से पैसा पड़ा हुआ है, तो general reserve to CRR, to CRR, general reserve to CRR कितने चाहिए, दो लाख रुपए। यहां तक में किसी बच्चे को डाउट है तो पूछिए, फिर मैं ड्यू और पेड और राइट ऑफ फिर खत्म करेंगे इसको। यहां तक में किसी बच्चे को डाउट है तो पूछिए। सीआरआर दोबारा बताना है। देखो सीआरआर का क्या है, मैं दोबारा लिख देता हूं सीआरआर। देखो हमें रिडम्पशन के लिए जो टोटल फेस वैल्यू का पैसा चाहिए, फेस वैल्यू का पैसा चाहिए ना, वो टोटल चाहिए पांच लाख रुपए। कैसे आया सर पांच लाख, पचास हजार और इंटू में दस। जिस पांच लाख रुपए में से हमने कुछ फ्रेश इशू इक्विटी शेयर कर दिए हैं, दैट इज आपका तीन लाख रुपए। तो और जो आपको कैपिटल मेंटेन करना है उसको आप मेंटेन कर लोगे बैलेंस अमाउंट से, जिसको बोलते हैं capital redemption reserve. Sir capital redemption reserve क्या होता है, जनरल रिजर्व से पैसे निकाल के इसमें डाल लेना। तो वो कितना मेंटेन किया हमने, दो लाख रुपए। तो अगर जनरल रिजर्व से पैसे निकाल के हम डालेंगे तो जनरल रिजर्व हो जाएगा डेबिट और टू में आ जाएगा C R R. C R R होता है कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व। चलिए इसके बाद हम आगे चलते हैं सर, ड्यू पेड जो भी एंट्री बनती है इसको भी यहां से उठा के ले जाते हैं, यहां जनरल एंट्री कर लेंगे। चलिए अब ड्यू कर लेते हैं। अब डिबेंचर होल्डर को बुला लेते हैं, सॉरी प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बोल देते हैं भैया अपनी पेमेंट को ले जाइए, पेमेंट आ गई है। उसको बुलाएंगे तो हम क्या करेंगे, कितने परसेंट प्रेफरेंस शेयर था, आठ percent preference share capital account. आपको एग्जाम में पूरे पूरे शब्द लिखने हैं। डेबिट सर कितने, पांच लाख। इनको सिक्योरिटी प्रीमियम भी देना है, तो मेरे लिए नुकसान सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट दस परसेंट है तो दैट इज पचास हजार। और to preference share holder, preference share holder को कितना पेमेंट देंगे, पांच लाख पचास हजार रुपए। इसके बाद प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पेमेंट कर दो sir, preference share holder account debit to, debit to bank कर दो पेमेंट। कितना पेमेंट करोगे, पूरे कर दो पांच लाख पचास हजार, कोई होल्ड नहीं करना। तो सर पांच लाख पचास हजार।
अब आगे सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ भी करना है, तो सिक्योरिटी प्रीमियम आपका जो बैलेंस शीट में या न्यू मतलब बैलेंस शीट के अंदर जाने वाला था वो, और टू सिक्योरिटी प्रीमियम। सर जो टू में सिक्योरिटी प्रीमियम है ऑन रिडम्पशन वाला है, तो सिक्योरिटी प्रीमियम कितना जाएगा सर? पचास। क्या हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम में वाकई में पचास है? तो जी हाँ, तीस हजार देखो यहाँ पे है और बीस हजार यहाँ पे है, तो पचास हजार था, तो इसी पचास हजार को डेबिट करके टू प्रीमियम करके खत्म कर दिया। देखिए कोई डाउट, फिर हम बैलेंस शीट पे आएंगे। बताइए कोई डाउट, फिर बैलेंस शीट पे आते हैं। सर एसपी, बहुत बच्चों को दिक्कत है सिक्योरिटी प्रीमियम में, चलिए इसको समझा ही देते हैं। देखिए सपोज करिए ये बैलेंस शीट है और बैलेंस शीट में जनरल रिजर्व इधर होता है, मान लो दो लाख। जनरल रिजर्व के बाद आपका होता है क्या, यहाँ पे सिक्योरिटी प्रीमियम भी होता है, मान लेते हैं एक लाख। ये सिक्योरिटी प्रीमियम कहां से आया? ये सिक्योरिटी प्रीमियम आया जब हमने शेयर को या डिबेंचर को जब हमने कभी भी पहले इशू किया होगा। अब ये कब इशू किया होगा इसमें हम नहीं जा सकते। तो जब ये सिक्योरिटी प्रीमियम का पैसा लिया था तो सेक्शन हमारा सेक्शन 52 सबसेक्शन 2 एक्टिवेट हो गया था, और इस सेक्शन ने हमें क्या समझाया कि भाई इसका यूज आप मत करना। वहां पे बताया था आपको यूज करना है कुछ स्पेसिफिक जगह पे, जिसमें से एक जगह लिखा हुआ था पेबल सिक्योरिटी प्रीमियम पेमेंट। अगर सिक्योरिटी प्रीमियम का पेमेंट करना हो on redemption of preference share capital, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कौन कहता है सर? ये सेक्शन कहता है, ये लॉ कहता है। तो अब मुझे पता है कि मैं इस वाले पैसे को इधर उधर कहीं यूज ही नहीं कर सकता। तो अब मुझे क्या रिडम्पशन पे सिक्योरिटी प्रीमियम करना है, तो जब हम ये वाली एंट्री करते हैं, जैसे अभी हमने किया था eight percent eight percent preference share capital, eight percent preference share capital, और, और क्या किया था सर हमने eight percent preference share capital के आगे सिक्योरिटी प्रीमियम। तो ये वाला है कि पचास हजार रुपए आप लौटा रहे हो और प-, आ, पचास हजार, पांच लाख लौटा रहे हो, टोटल पांच लाख पचास हजार रुपए आप दे दोगे प्रेफरेंस शेयर होल्डर को। तो सर ये वाला जो प्रीमियम है ना, आप ध्यान दीजिए, ये प्रीमियम अभी नए वाला है, न्यू प्रीमियम है ये सर, न्यू प्रीमियम, एकदम न्यू प्रीमियम है। और ये वाला प्रीमियम मुझे देना है सर, देना है ये प्रीमियम किसको देना है? प्रेफरेंस शेयर होल्डर को देना है। और ये वाला जो प्रीमियम हमने लिया है लिया है, तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पॉकेट में कितना प्रीमियम है, कौन बताएगा मेरे पास कितना प्रीमियम है? तो जवाब है सर मेरे पॉकेट के अंदर जो प्रीमियम है वो है लाख रुपया, एक लाख रुपए। मेरे पॉकेट में कितना प्रीमियम है? अब कौन बताएगा कि मुझे प्रीमियम कितना देना है? कौन बताएगा मुझे प्रीमियम देना कितना है? तो जवाब है सर मुझे जो प्रीमियम देना है ना वो देना सिर्फ मात्र पचास हजार है। तो मैं क्या करूंगा, अपने बैलेंस शीट में से प्रीमियम को निकालूंगा। तो मेरे जब बैलेंस शीट कौन सा साइड होता है सर, ये लाइबिलिटी साइड होता है। लाइबिलिटी साइड मतलब क्रेडिट साइड। तो जब मैं बैलेंस शीट में से निकालूंगा ना तो क्या एंट्री होगा, सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट डेबिट। अब ये कौन से वाला प्रीमियम है, तो मैं ब्रैकेट में लिख देता हूं बैलेंस शीट वाला। पहले ये समझिए डेबिट हो गया। अब इस प्रीमियम को पेमेंट करूंगा तो ये खत्म हो जाएगा, तो इस वाले प्रीमियम को कर दूंगा टू सिक्योरिटी प्रीमियम। ये कौन सा है, जो रिडम्पशन वाला है, और कितने रुपए हो गए, सिर्फ पचास हजार रुपए मात्र। इसलिए हमने क्या करा, पीछे एक एंट्री कर दिया। क्या एंट्री करा, security premium to security premium. हमने क्या एंट्री करा, security premium to security premium.